गुड बॉर्निंग थर्स्टेंडर स्टूड़न्ट हाई बच्चों कैसे हो आप आपकी छुटी खतम हो गई है और आज से आपकी स्कूल शुरू हो गई है तो बच्चों हमें भी बहुत इच्छा है कि आप हमारे स्कूल आए और हम आपको पढ़ाए लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है कुछ दिनों के बाद फिर से क्लास शुरू होगी और आप और हम साथ में पढ़ेंगे ठीक है तो बच्चों आज के लिए हम ये रिवीजन स्टार्ट कर रहे है पान नमबर चार निकालिए पान नमबर चार तो बच्चों हमें वर्दमाला देखनी है सुर्व वेजन का पुनरभ्यास करना है सुर्व वेजन का पुनरभ्यास करना है सुर्व में क्या आता है बच्चों पता है आपको सुर्व में ये क्या है अ से आहा तक सुर्व है और वेजन का से शुर तक होते है उ उ रू ए आई ओ आउ अम अहा स्वर में अ से अहा तक स्वर होते हैं और वेंजन में क ख ग ख न च च ज ज ज न त थ द ध न त थ द ध न त थ द ध न प फ ब भ भ म य र ल व श श स स ख क्ष त्र न और श्र तो ये हमारे स्वर और वेंजन का हमने पुनरभ्यास किया है पान नमबर चार अब हम देखेंगे मात्रा पढ़ने का पुनरभ्यास अ की कोई मात्रा नहीं होती इसलिए अ से शुरू होने वाले जो शब्द है वो है अब घर फल नयल बथक ये जो शब्द है बचो इसमें कोई मात्रा नहीं है अ की मात्रा नहीं होती आ की मात्रा ये है अ की मात्रा ये है तो ये क्या है जैसे हम वेंजन को आ की मात्रा लगाने के बाद तयार होता है आम, दास, ताला, चादर, लडगा आ की मात्रा से आने वले ये शब्द है आकी मात्रा से आनेवाले शब्द आम, दास, ताला, चादर, लड़का E, E की मात्रा E की मात्रा से तयार होने वाले शब्द है इधर क्योंकि ये E है E से शुरू होने वाले शब्द है इधर और E की मात्रा, ये E की मात्रा है, E की मात्रा से ये शब्द तयार हुए है, दिन, सीर, तक्या, किताब, क्योंकि हमने E की मात्रा इस शब्द पर लगाई, इसलिए E की मात्रा से आने वाले शब्द है, इधर, दिन, सीर, तक्या, किताब, ओके, ये हो गई छोटी E और ये बड़ी E, बड़ी E की मात्रा ये है, बड़ी E की मात्रा से आने वाले शब्द, ये बड़ी E से Eक, E से Eक, और ये मात्रा लगाने के बाद तयार होने वाला शब्द है, मीठी, खीर, कहानी, पनीर, इसे तयार होने वाले शब्द, E की मात्रा से तयार होने वाले शब्द है, मीठी, क्योंकि ये मात्रा यहाँ पर लगाई है, देखिए, ये मात्रा यहाँ लगाने के बाद कौन सा शब्द तयार हुआ? मेठी, खीर, कहानी, और पनीर, ओके? अब हम देखेंगे उ, उ की मात्रा यह होती है, उ की मात्रा, उ से तयार होने वाले शब्द है, ये उ का उठ, ये शब्द, और ये मात्रा लगाने के बाद, पूल, खुशी, धनूश, बगूला, उ की मात्रा से तयार होने वाले शब्द है, उठ, ये उ का उठ, और ये मात्रा लगाने के बाद, पूल, खुशी, धनूश, बगूला, ओके? ये चोटी उ और ये बड़ी उ, बड़ी उ की मात्रा ये है, ये उ से उन, और ये मात्रा लगाने के बाद, कौन सा शब्द तयार हुआ? फूल, धोब, सुरज, पूरब, क्योकि ये उ की मात्रा, यहां देखो, ये उ की मात्रा है, ये उ की मात्रा यहां लगाने के बाद, फूल, धोब, सुरज, पूरब, ओके? उकी मात्रा से आने वाले शब्द है उन, फूल, धूप, सूरज, पूरब अब हम ए, ए से एडी, पता है न आपको ए, ये एकी मात्रा है एकी मात्रा है, एक मात्रा इसे कहते है, उपर ऐसे ये है न, इसे एक मात्रा कहते है ए से एडी, पेड, क्योंकि ये एक मात्रा है, उपर एक मात्रा है इसलिए उपर हमने एक मात्रा लगाने के बाद कौन सा शब्द दयार हुआ पेड, सेब, गनेश, कितकी एसे तैयार होने वाले शब्द है एडी, पेड, सेब, गनेश, कितकी अब हम देखेंगे अई, अई की मात्रा ये होती है यानि उपर दो मात्रा होती है अई की दो मात्रा होती है समझ में आगया? तो ऐसे आने वाले शब्द है एनक, बैल, पैर, मैदान, फैसला ठीक है? अई की मात्रा यहाँ देखो बच्चो अई की मात्रा ऐसे आने वाले शब्द है आईनक बैल क्योंकि ये दो मात्रा इस शब्द के उपर है देखो बैल यहां भी दो मात्रा है पैर यहां भी दो मात्रा है मैदान और फैसला समझ मैं गया ठीके तो अब हम देखेंगे ओ ओ की मात्रा ये है तो इसे क्या कहते हैं एक काना और एक मात्रा यहां एक काना क्योंकि ये आ काना यहां पर है न ऐसे ही और उपर एक मात्रा है इसलिए ये ओ की मात्रा है ओ की मात्रा ओ की मात्रा से आने वाले शब्द है ओखली कोड मोर कोयल धोलक ओके ओ की मात्रा से आने वाले शब्द है ओखली कोड मोर कोयल धोलक ठीके अब हम देखेंगे आउ अउ याने ये अउ की मात्रा यहां देखो यहां दो मात्रा दिखाई दे रही है एक काना और दो मात्रा अउ की मात्रा ओ से आने वाले शब्द है औरत कवाँ गोरा खिलोना चोराहा यहाँ देखो पच्छो जैसे यह मात्रा है ना वैसे ही यहाँ पर है ना आउरत के यहाँ यह शब्द है यहाँ पर दो मात्रा एकाना दो मात्रा एकाना दो मात्रा एकाना दो मात्रा तो आउसे आने वाले शब्द है आउरत यह इसके आउके यह क्या है मात्रा आउकी मात्रा अउसे आने वाले शब्द है आउरत, कव्वा, गव्रा, खिलोना, चोराहा ओके? अउक के बाद आता है अम यहाँ देखो, अम की मात्रा कैसी है देखो? यह उपर एक बिंदी अम से आने वाले शब्द है अंगूर, शंक, घंटा, मंदीर, पंडित तो यहाँ देखो, हर अक्षर के उपर एक एक बिंदी है तो यह अम की मात्रा है अंगूर, शंक, घंटा, मंदीर, पंडित समझ मैं गया? अब हम देखेंगे आहा अब हम देखेंगे आहा आहा यानि क्या देखो बचो यह विसरग यानि एक से दो बिंदु है यहाँ अम से, अम की यह मात्रा है अहा की मात्रा है, अहा से आने वाले शब्द है, अहा, प्राताहा, नमहा, पुनहा, स्वताहा, जब हम ये अहा के शब्द आते हैं, तो बहुतांश ये शब्द संस्कृत के होते हैं, संस्कृत के ये शब्द होते हैं, जैसे देखो यहां, अहा, यहां दो बिंदी आती हैं, इसे हम क्या केते हैं, प्राताहा, नमहा, पुनहा, और स्वताहा, तो जब यहां दो बिंदी आती हैं, तो अहा, अहा का प्रयोग होता है, तो बच्चो मात्रा पढ़ने का पुनरा अभयास हमने यहाँ पर किया है आपको क्या करना है? पार नमबर 4 और 5 पढ़ना है और आपको लिखना है आपके नोट बूक में समझ मैं आ गया? आज का क्लास हम यहाँ खतम करते हैं बच्चो और कल हम नया पढ़ सिखेंगे ठीक है? ठैंक यू